व्हाट्सअप गाइस, आप सभी ने कल UPSSSC PET का रिजल्ट देख लिया होगा। स्टूडेंट्स को समझ में नहीं आ रहा है कि परसेंटाइल वो लोग कैसे जाने कि वे लोग पास हैं कि फेल हैं, उनकी कॉल आएगी कि नहीं आएगी, मतलब जो भी अगली वैकेंसी आएगी Lekhpal की, क्या आप लोग उसके लिए एलिजिबल होने वाले हैं कि नहीं। ठीक है, क्या 90% वाला जो स्टूडेंट 90% परसेंटाइल पाया है क्या वो एलिजिबल है कि एलिजिबल नहीं है, फेल है। तो मैं आपको सब कुछ इस वीडियो में बता रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि बहुत काम का वीडियो है ये आपके लिए। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और समझने की कोशिश करिएगा मैं क्या कहना चाहता हूँ। ठीक है, देखिए जब जब आप लोग अपना रिजल्ट कल देखे होंगे तो आपको तीन तरीके के मार्क्स शो हुए होंगे। एक एक दिखा होगा कैंडिडेट का स्कोर, दूसरा दिखा होगा नॉर्मलाइज्ड स्कोर, तीसरा दिखा होगा परसेंटाइल स्कोर। ठीक है, जैसे मान लीजिए मैं एक एग्जांपल लेता हूँ, मान लीजिए किसी कैंडिडेट के पचहत्तर नंबर हैं, ठीक है, अगर वो फर्स्ट शिफ्ट का रहा होगा तो उसके कुछ मार्क्स बढ़े होंगे, ठीक है, मान लीजिए सेवेंटी फाइव पॉइंट फाइव हो गया उसका, तो उसका परसेंटाइल स्कोर कितना हो गया, 96 के आसपास हुआ होगा, 96% के आसपास हुआ होगा। ठीक है, ये मैं एक अनुमानित बता रहा हूँ कि जिसका पचहत्तर, पचहत्तर पॉइंट पाँच के आसपास है उसका परसेंटाइल 96% के आसपास है। तो ये 96% परसेंटाइल का मतलब क्या होता है, 96% परसेंटाइल का मतलब ये होता है कि आपसे सिर्फ 4% बच्चे ही ज़्यादा मार्क्स पाए हैं, आपसे सिर्फ 4% बच्चे ही ज़्यादा मार्क्स पाए हैं। मान लीजिए, मान लीजिए जितने स्टूडेंट, मान लीजिए मैं एक, मैं एक एग्जाम्पल लेता हूं कि 100% लोगों ने एग्जाम दिया, 100% लोगों में से सिर्फ 4% लोग हैं जो आपसे ज़्यादा मार्क्स पाए हैं, इसीलिए आपका परसेंटाइल 96% बना। उसी तरह जिनका 85% परसेंटाइल है, 85% परसेंटाइल है, तो 100% लोगों में से 15% लोग आपसे आगे हैं। ध्यान दीजिएगा, इसमें उन्हीं से देखा जाएगा जो अपेयर हुए एग्जाम में, टोटल से नहीं देखा जाएगा। जितने अपेयर हुए हैं, जैसे मान लीजिए 100% लोग अपेयर हुए हैं, 100% में से सिर्फ आपसे 15% लोग मार्क्स ज़्यादा पाए हैं, इसलिए आपका परसेंटाइल 85% है। जिसका 97% परसेंटाइल है, 3% स्टूडेंट आपसे आगे हैं जो एग्जाम दिए हैं। जिसका 98% परसेंटाइल है, जिसका 98% परसेंटाइल है, सिर्फ 2% बच्चे आपसे ज़्यादा मार्क्स पाए हैं। जिनका 100% परसेंटाइल है, 100 का मतलब ये हुआ कि आपसे कोई भी स्टूडेंट आगे नहीं है, बराबर पा सकता है लेकिन आपसे कोई भी आगे नहीं, 0% स्टूडेंट आपसे आगे है। और जिसका 0% परसेंटाइल है, 0% परसेंटाइल का मतलब ये होता है कि आपसे सभी स्टूडेंट आगे हैं, 100 के 100% जिन्होंने एग्जाम दिया है, जो अपेयर हुए हैं। ये समझ में आ गया परसेंटाइल का मतलब? तो आप समझ लीजिए परसेंटाइल से ही अब सब कुछ होने वाला है। अब जैसे ही जो फॉर्म आएगा आगे Lekhpal का, तो Lekhpal में बता देंगे कि उनको कितना परसेंटाइल चाहिए। मैं एग्जाम्पल ले रहा हूँ, जैसे 95% परसेंटाइल से ऊपर वाले ही अप्लाई कर सकते हैं, ये नोटिफिकेशन में लिखा रहेगा। या फिर 98% परसेंटाइल वाले स्टूडेंट जिनके मार्क्स हो वही अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, ये नोटिफिकेशन में लिखा रहेगा। मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ, जैसे आपने देखा होगा गेट में, ठीक है, गेट में लिखा रहता है इतने परसेंटाइल वाले ही एलिजिबल हैं आगे फॉर्म डालने के लिए, ठीक है।
अब आपको देखिए, मैं, मुझे एग्जैक्ट तो पता नहीं है कि फॉर्म कितने पड़े थे, ठीक है, और मुझे ये भी एग्जैक्ट नहीं पता कि कितने लोग आ, ने परीक्षा दी है, ठीक है। मैं फिर भी एक अनुमान लगा लेता हूँ, अनुमान जैसे मान लीजिए 20 लाख लोगों ने एग्ज़ाम दिया है, 20 लाख लोगों ने एग्ज़ाम दिया है, ठीक है। मैं ये बता रहा हूँ 96 परसेंटाइल, जो भी स्टूडेंट 96 परसेंटाइल पाया है उसके बारे में बता रहा हूँ कि आप लोग एलिजिबल हैं कि नहीं। आप लोग को पता कैसे चलेगा कि आप लोग अगली परीक्षा के लिए एलिजिबल हैं कि नहीं, जो Lekhpal की वैकेंसी आएगी। मुझे एग्जैक्ट फिगर तो नहीं पता, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ, जब आपको एग्जैक्ट फिगर पता चल जाएगा तो आप इसको कैलकुलेट कर लेना, ठीक है। जैसे मान लीजिए 20 लाख लोगों ने परीक्षा दी, 20 लाख कैंडिडेट्स ने परीक्षा दी, 20 लाख कैंडिडेट्स ने परीक्षा दी, तो 20 लाख का 4% क्या हुआ? 20 लाख का 4% होता है 80,000, 20 लाख का 4% होता है 80,000, ठीक है, 80,000 होता है। आप लोग कैलकुलेट करिएगा, क्योंकि देखिए 20 लाख का 10% क्या हुआ, 2 लाख, 2 लाख का 10% क्या हुआ, 20,000, ठीक है, और उसको इंटू फोर से करेंगे तो क्या हुआ, 80,000। तो 20 लाख का 4% हुआ 80,000। हमने 4% क्यों निकाला, क्योंकि 96% परसेंटाइल है आपकी, 96% परसेंटाइल है मतलब जिन भी कैंडिडेट्स की, तो आपसे 4% स्टूडेंट आगे हैं। तो जब 4% स्टूडेंट आगे हैं मतलब 20 लाख लोगों ने अगर एग्जाम दिया है तो उसका 4% हमने निकाला, तो मतलब 80,000 कैंडिडेट्स आपसे आगे हैं, 80,000 स्टूडेंट्स के मार्क्स आपसे ज़्यादा हैं। अगर हम अगर हम ये मानते हैं कि 20 लाख लोगों ने परीक्षा दी है। देखिए मुझे एग्जैक्ट फिगर नहीं पता है, हो सकता है 30 लाख लोगों ने दी हो, हो सकता है 25 लाख लोगों लोगों ने दी, दी हो, हो सकता है 35 लाख लोगों ने दी हो। आप लोग अपने हिसाब से कैलकुलेट करिएगा, मैं एक तरीका बता दे रहा हूँ, ठीक है। अब मान लीजिए Lekhpal की वैकेंसी आ, आती है, आपने देखा होगा Lekhpal की वैकेंसी कितनी है, 8000 के आसपास वैकेंसी है Lekhpal की, 8000 के आसपास वैकेंसी है। तो अगर नोटिफिकेशन में ये आता है, अगर मान लीजिए नोटिफिकेशन में ये आता है कि 10 गुना कैंडिडेट फॉर्म फिल कर सकते हैं, तो 8000 का 10 गुना कैंडिडेट कितना हो गया, तो 8000 का 10 गुना कैंडिडेट हो गया 80,000। तो मतलब 80,000 कैंडिडेट फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। या मान लीजिए या मान लीजिए 10,000 वैकेंसी है, तो 10,000 वैकेंसी का क्या हो गया कि 10 गुना कैंडिडेट फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, तो मतलब 1 लाख कैंडिडेट फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो इसका मतलब आप समझ गए कि 96 परसेंटाइल वाले, अब ये तो कॉमन सेंस की बात है कि जनरली 10 गुना कैंडिडेट को तो बुलाता ही है, ठीक है, 10 गुना कैंडिडेट को बुलाएगा तो 96 परसेंटाइल वाले पास हैं, आप लोग Lekhpal के लिए एलिजिबल हैं। और मान लीजिए मान लीजिए चूंकि Uttar Pradesh का आजकल आजकल बढ़ा दिए हैं, 20 गुना 25 गुना 30 गुना कर दिए हैं, मान लीजिए अगर 25 गुना कैंडिडेट को बुला लेते हैं, तो अगर आपकी 8000 वैकेंसी है और 25 गुना कैंडिडेट को बुलाते हैं तो मतलब 2 लाख लोगों को बुलाया जाएगा, ठीक है, 2 लाख लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो 2 लाख लोग में से मुझे लगता है 93 94 परसेंटाइल वाले भी इसमें आ जाएंगे, ठीक है। आप लोग कमेंट में मुझे एग्जैक्ट बताइएगा कि कितने स्टूडेंट अपीयर हुए हैं, मतलब कितने किन्होंने एग्जाम दिया है। रजिस्ट्रेशन से मतलब नहीं है, जिन्होंने एग्जाम दिया उससे मतलब है। रजिस्ट्रेशन तो बहुत लोगों ने किया था, उसके बाद फीस भी कई लोगों ने आ, कुछ लोग थे जिनकी फीस जमा नहीं हो पाई थी और कुछ लोग जिन्होंने परीक्षा छोड़ी भी है। तो आप लोग ये बताइएगा कमेंट में मुझे अपना परसेंटाइल स्कोर के बाद आप लोग कमेंट में ये बताइएगा कितने लोगों ने परीक्षा दी है। उस हिसाब से मैं जो अगला वीडियो बनाऊंगा आपको बताऊंगा कि कितने परसेंटाइल वाले सेफ हैं Lekhpal के लिए, ठीक है। मुझे जब एग्जैक्ट पता चल जाएगा कि कितने लोगों ने अपेयर किया तो मैं उसका चार परसेंट तीन परसेंट निकालूंगा, तो इस हिसाब से मैं आपको बताऊंगा कि आप लोग एलिजिबल हैं कि नहीं एलिजिबल हैं, ठीक है। तब तक आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और ठीक है, जिनका 97 98 परसेंटाइल है मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोग को बुलाया जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। 96 वाले भी सेफ है, ठीक है। तो एग्जैक्ट थोड़ा मैं आप, आपको बता दूंगा, मुझे एग्जैक्ट बताइएगा कितने लोगों ने एग्जाम दिया है, कितने लोग अपेयर हुए हैं, ठीक है। उस हिसाब से मैं आपको बताऊंगा कि आप लोग एलिजिबल हैं कि नहीं एलिजिबल हैं, ठीक है। तो कमेंट सेक्शन ऑन है, फालतू के कमेंट्स ना करिएगा, काम की चीज़ है, काम का वीडियो है, तो आप लोग इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए दोस्तों के साथ। मैं चाहता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा सर्वे हो, ठीक है। एग्जैक्ट मैं आपको सब कुछ बता दूंगा, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। जय हिंद।